Good afternoon students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में प्राचीन कालीन जो विश्वविद्यालय थे उनके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, प्राचीन काल में जो जो विश्वविद्यालय हुए हैं उनमें जो शिक्षा वगैरह जो भी दिया जाता था, जो ज्ञान दिया था दिया जाता था स्टूडेंट्स को, वो बहुत ही इम्पोर्टेंट होता था। और हमारे भारत में ऐसे महान विश्वविद्यालय हुए हैं जिनमें भारत के नहीं अपितु बाहर से भी छात्र अध्ययन करने के लिए आते थे। इनमें जैसे कि आपका नालंदा है, तक्षशिला है, वल्लभी विश्वविद्यालय है, ये महत्वपूर्ण थे। और इनके अलावा भी कई विश्वविद्यालय ऐसे हैं जो इतिहास में अपना महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। तो देखिएगा, प्राचीन काल से ही भारत है ये शिक्षा का प्रमुख केंद्र रहा है और इसी समय से ही हमारे देश में शिक्षा का काफ़ी महत्व रहा है। तो भारत का जो नालंदा और विक्रमशिला विश्वविद्यालय हैं ये फेमस रहे हैं, विख्यात रहे हैं। और इन विश्वविद्यालयों में भारत के ही नहीं, ठीक है ना, भारत के नहीं, यहाँ पर विदेशों से भी छात्र पढ़ाई करने के लिए आते थे। तो इन्हीं सब विश्वविद्यालयों के बारे में हम इस चैप्टर में अध्ययन करेंगे। और ये जो चैप्टर है ये एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। एक आधा क्वेश्चन पक्का विश्वविद्यालय से संबंधित एग्जाम्स में पूछा जाता है, तो वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा, समझिएगा। और यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी आपको यहाँ पर मिलेगी। और यदि आप लोगों के पास कोई सुझाव हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए पढ़ते हैं प्राचीनकालीन विश्वविद्यालय। तो देखिएगा, जो इम्पोर्टेंट विश्वविद्यालय हैं उनमें से जैसे कि तक्षशिला विश्वविद्यालय है, नालंदा विश्वविद्यालय है, विक्रमशिला विश्वविद्यालय है और आपका वल्लभी विश्वविद्यालय है। लगभग क्वेश्चन इन्हीं चार विश्वविद्यालयों में से पूछे जाते हैं। तो देखिएगा, सबसे पहले हम पढ़ते हैं तक्षशिला विश्वविद्यालय। तो जो मतलब प्राचीन काल में सबसे जो प्राचीन विश्वविद्यालय वह है तक्षशिला है। अब देखिएगा तक्षशिला के बारे में इम्पोर्टेंट बातें क्या हैं। तो जो तक्षशिला नामक स्थल है ये वर्तमान में पाकिस्तान में स्थित है। तक्षशिला प्राचीन भारत में गांधार देश की राजधानी था। भारत में दुनिया के पहले विश्वविद्यालय तक्षशिला विश्वविद्यालय की स्थापना सातवीं शताब्दी ईसा पूर्व में हो गई थी, ठीक है। और तक्षशिला के प्रसिद्ध जो विद्वान हैं उनमें देखिएगा चिंतक, कूटनीतिज्ञ और अर्थशास्त्री ठीक है, जो मतलब सुप्रसिद्ध विद्वान है यहाँ के, उन्होंने चिंतक, कूटनीतिक और अर्थशास्त्र की यहाँ पे शिक्षा दी थी। और जैसे कि अर्थशास्त्री जो चाणक्य हैं, उन्होंने भी यहाँ पे शिक्षा, अपनी शिक्षा यहाँ पर पूर्ण की थी और उसके बाद यहीं शिक्षण कार्य वो करने लगे थे। ठीक है, मतलब उन्होंने यहाँ पर पढ़ाया भी है चाणक्य ने और यहीं पर उन्होंने अपने अनेक ग्रंथों की भी रचना की। तो देखिएगा जो तक्षशिला विश्वविद्यालय यहाँ पर जैसे कि हिंदू और बौद्ध दोनों धर्मों की शिक्षा दी जाती थी और 405 ईस्वी में फाह्यान यहाँ पर आया था। यह विश्वविद्यालय आयुर्वेद विज्ञान का सबसे बड़ा केंद्र था। तो आयुर्वेद विज्ञान का सबसे बड़ा केंद्र तक्षशिला विश्वविद्यालय था और विदेशी आक्रांताओं ने इस विश्वविद्यालय को काफ़ी हानि पहुंचाई और छठवीं शताब्दी में आक्रमणकारियों द्वारा पूरी तरह से इसको नष्ट कर दिया गया। और एक इम्पोर्टेंट बात यह है कि यहाँ पर चरक ने और चंद्रगुप्त मौर्य ने भी शिक्षा ग्रहण की थी। ठीक है, तो ये था आपका तक्षशिला विश्वविद्यालय। अब है आपका नालंदा विश्वविद्यालय। तो नालंदा विश्वविद्यालय ये बिहार राज्य में स्थित था, जो महान बौद्ध विश्वविद्यालय था। चीनी यात्री वेनसांग तथा इत सिंह के यात्रा विवरणों से इस विश्वविद्यालय के बारे में विस्तृत जानकारी प्राप्त होती है। प्रसिद्ध बौद्ध सारिपुत्र का जन्म भी यहीं पर हुआ था और इस विश्वविद्यालय की स्थापना का गुप्त शासक कुमार गुप्त प्रथम ने 450 से 470 ईस्वी के बीच इसकी स्थापना की थी। तो नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? कुमार गुप्त प्रथम ने। कब की? 450 से 470 ईस्वी के बीच। और गुप्त वंश के पतन के बाद भी आने वाले सभी शासक वंशों ने इसकी समृद्धि में अपना योगदान जारी रखा। इसे महान सम्राट हर्षवर्धन और पाल शासकों का भी संरक्षण मिला। ठीक है, स्थानीय शासकों तथा भारत के विभिन्न क्षेत्रों के साथ ही इसे अनेक विदेशी शासकों से भी अनुदान मिला है। और एक इम्पोर्टेंट बात यह है कि नालंदा विश्वविद्यालय ये विश्व का प्रथम पूर्णतः आवासीय विश्वविद्यालय था। ठीक है, और ये विश्वविद्यालय मतलब हम कह सकते हैं कि नालंदा विश्वविद्यालय ये भी प्राचीन काल में उच्च शिक्षा का विख्यात केंद्र था। और एक बात यह भी इम्पोर्टेंट है कि तुर्कों के आक्रमण से इसे बड़ी क्षति पहुंची थी। इस पर पहला आक्रमण मिहिर कुल द्वारा किया गया था। तुर्क आक्रमणकारी बख्तियार खिलजी ने इसे जला के पूरी तरह से नष्ट कर दिया था। तो नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट किसने किया था? ये तुर्क आक्रमणकारी बख्तियार खिलजी था, इसने इसको पूरी तरह से जला दिया था। ठीक है, नालंदा के प्रसिद्ध आचार्यों में शीलभद्र, धर्मपाल, चंद्रपाल, गुणमती और स्थिरमती प्रमुख थे। सातवीं शताब्दी में वेनसांग के समय इस विश्वविद्यालय के प्रमुख शीलभद्र थे, जो एक महान आचार्य, शिक्षक और विद्वान थे। नालंदा में सहस्त्रों विद्यार्थियों और आचार्यों के अध्ययन के लिए नौतल का एक विराट पुस्तकालय था, जिसमें तीन लाख से भी अधिक पुस्तकों का अनुपम संग्रह था। इस पुस्तकालय में सभी विषयों से संबंधित पुस्तकें थी। यह रत्न रंजक, रत्नोधि और रत्न सागर नामक तीन विशाल भवनों में स्थित था। रत्नोधि पुस्तकालय में अनेक अप्राप्य हस्तलिखित पुस्तकें संग्रहित थी। इनमें से अनेक पुस्तकों की प्रतिलिपियां चीनी यात्री अपने साथ ले गए थे। ठीक है, अब देखिएगा अगला विश्वविद्यालय आता है विक्रमशिला विश्वविद्यालय। तो नालंदा विश्वविद्यालय और विक्रमशिला विश्वविद्यालय दोनों पाल राजवंश के राज्यकाल में शिक्षा के लिए जगत प्रसिद्ध थे। वर्तमान समय में बिहार के भागलपुर जिले में विक्रमशिला विश्वविद्यालय स्थित है। इसकी स्थापना आठवीं शताब्दी में पाल राजा धर्मपाल ने की थी। प्रसिद्ध पंडित अतीश दीपंकर यहीं शिक्षण करते थे। तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की, कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, तो वो आपका था पाल राजा धर्मपाल। 1203 ईस्वी में मुसलमानों ने जब बिहार पर आक्रमण किया तब नालंदा की भांति विक्रमशिला को भी उन्होंने पूर्ण रूपेण नष्ट भर, नष्ट भ्रष्ट कर दिया था। और बख्तियार खिलजी ने 1202 या 3 ईस्वी में विक्रमशिला महाविहार को नष्ट कर दिया था। यहाँ के विशाल पुस्तकालय को आग के हवाले कर दिया था। उस समय यहाँ पर 160 विहार थे, यहाँ विद्यार्थी अध्ययनरत थे। ठीक है, अब देखिएगा अगला विश्वविद्यालय आता वल्लभी विश्वविद्यालय। तो ये जो विश्वविद्यालय ये गुजरात में स्थित था। सातवीं शताब्दी में नगर एक प्रसिद्ध शैक्षणिक केंद्र बन गया। यहाँ के दो विद्वान गुणमती तथा स्थिरमती प्रसिद्ध विद्वान थे। यहाँ सातवीं शताब्दी के मध्य में चीनी यात्री वेनसांग और सातवीं शताब्दी के एंड में आई चिन नामक विद्वान यहाँ पे आए थे। अब देखिएगा ये जो विश्वविद्यालय थे इनसे इनके अलावा भी कई विश्वविद्यालय हैं जो महत्वपूर्ण विश्वविद्यालय हैं, जैसे कि तेल्हाड़ा विश्वविद्यालय है, पुष्पगिरी विश्वविद्यालय है। तो तेल्हाड़ा विश्वविद्यालय नालंदा जिले के तेल्हाड़ा में मिले तेल्हाड़ा विश्वविद्यालय के अवशेष से पता चलता है कि ये नालंदा और विक्रमशिला विश्वविद्यालय से भी 300 साल पुराना था। ठीक है, मतलब और भी ये पहले भी पुराना था, मतलब प्राचीन काल में ये भी एक शिक्षा का महत्वपूर्ण केंद्र था। तेल्हाड़ा विश्वविद्यालय की स्थापना कुषाण काल जबकि नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना गुप्त काल में हुई थी।
पुष्पगिरी विश्वविद्यालय वर्तमान भारत के उड़ीसा राज्य में ये स्थित था। इसकी स्थापना तीसरी शताब्दी में कलिंग राजाओं ने की थी, ठीक है। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने प्राचीन कालीन जो महत्वपूर्ण विश्वविद्यालय उनके बारे में जानकारी प्राप्त की। वीडियो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।